दोस्तों, आरबीआई ने भी de dollarization की गाड़ी पकड़ ली है। आप अगर देखें तो एक बड़ा ही इंटरेस्टिंग न्यूज सामने आ रहा है। पिछले चार महीनों में जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, इन चार महीनों में आरबीआई ने जो सोना खरीदा है वो पूरे 2023 में जो सोना खरीदा उसका डेढ़ गुना है। दोस्तों, ये बड़ा इंटरेस्टिंग न्यूज इसलिए है क्योंकि एक तो ये आरबीआई के स्टैंड के बारे में बताता है, नंबर टू ये बताता है डॉलर किस ओर जा रहा है। तो dollar as a reserve currency कहाँ जा रहा है उस पर हम चर्चा करेंगे। पास्ट में जितने भी रिजर्व करेंसीज रहे हैं उनका कितना लाइफ स्पैन रहा है और किस कारण से वो खत्म हुए और अब डॉलर कहाँ जा रहा है उस पर भी चर्चा करेंगे। साथ साथ हम आरबीआई के स्टैंड के बारे में भी देखेंगे, कब तक उसने डॉलर नहीं खरीदा, कभी खरीदा तो किसके दबाव में खरीदा। इसके साथ साथ हम आरबीआई के गवर्नर्स को भी देखेंगे और समझेंगे कौन कितना आईएमएफ के दबाव पर काम करता रहा है। उन सारे आयामों पर आज के इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, न्यूज में क्या है? न्यूज में है आरबीआई ने 24 टन सोना खरीदा है जनवरी से अप्रैल के महीने में, और इसके पीछे कारण बड़ा सरल है। जो जियोपॉलिटिकल टेंशन हो रहा है, फिर वो रशिया यूक्रेन वॉर हो, इसराइल हमास वॉर हो, हूती कुछ कर रहे हैं, चाइना ताइवान को धमकी दे रहा है, ट्रेड वॉर चल रहा है, यूएस डॉलर को अगर आप देखें तो वेपनाइज कर दिया है, रशिया के एसेट्स फ्रीज कर लिया है। तो इतना इतनी बड़ी एक खिचड़ी पक चुकी है कि सबसे बेहतर है डॉलर से अपना पलड़ा छुड़ाया जाए। और आरबीआई ने कहा कि चलो एक दिन में तो ये नहीं हो सकता, तो इसको धीरे धीरे करेंगे, और सोना सबसे बड़ा ऑल्टरनेटिव उभर के आया है। दोस्तों, अगर आप देखें तो 2023 में आरबीआई ने जितना सोना खरीदा उसका डेढ़ गुना सोना केवल चार महीने में पिछले खरीद लिया है। पूरे 2023 में 16 टन सोना खरीदा था और अभी चार महीनों में 24 टन सोना आरबीआई ने खरीदा है। इसके साथ अगर आप देखें तो आरबीआई डाइवर्सिफिकेशन शुरू कर चुका है। दिसंबर 2020 तक आरबीआई का जो गोल्ड होल्डिंग था वो 676 टन हुआ करता था। ये अप्रैल 2024 आते आते 827.7 टन हो चुका है। आप देख सकते हैं ये किस प्रकार से बढ़ा है। दिसंबर में आप देख सकते हैं 20, 21, 22, 23, 24 किस प्रकार से ये बढ़ता गया है। यहां पे दोस्तों देखने वाली बात क्या है कि एक बार ये डॉलर, ये जो सोना है ये बेचा भी गया है। कारण बड़ा सरल रहा है, जब जब डॉलर और रुपीस में कहीं ना कहीं रुपीस को कभी-कभी डिफेंड करना पड़ता है तो उसके लिए भी आरबीआई इंटरवीन करती है मार्केट में। जब रुपी बहुत कमजोर होने लगता है उसको बचाने के लिए आरबीआई अपने एसेट्स को बेचती है और बदले में रुपी खरीदती है। कई बार डॉलर बेच के रुपी खरीदती है तो कई बार सोना भी बेच के जो पैसा मिला उससे रुपी खरीद लिया। दोस्तों यहाँ पे देखने वाली बात क्या है कि जो गोल्ड का टोटल फॉरेन रिजर्व जो भारत का है उसमें अगर आप हिस्सा देखें तो वो बढ़ता जा रहा है। ये दिसंबर 2023 में 7.75% था, अब ये अप्रैल 2024 में बढ़ के 8.7% हो चुका है। और इसके साथ अगर आप देखें तो हमारा जो गोल्ड का शेयर है टोटल फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व में वो 55.5 बिलियन डॉलर के करीबन हो चुका है। दोस्तों ये ग्लोबल ट्रेंड भी ऐसा ही चल रहा है। आरबीआई अकेला ऐसा सेंट्रल बैंकर नहीं है, दुनिया भर के सेंट्रल बैंक कुछ ऐसा ही काम कर रहे हैं। वो डॉलर कहीं ना कहीं बेस्ड एसेट्स जितने भी हैं, यूएस ट्रेजरी वगैरह जो रखते हैं उसका शेयर कम कर रहे हैं, सोना का, गोल्ड का शेयर बढ़ा रहे हैं। कारण वही जैसा मैंने बताया, ग्लोबल अनसर्टेनिटी है और इस वजह से उनको लग रहा है कि भाई डॉलर तो कभी भी आप अगर देखें तो यूएस वेपनाइज कर सकता है। तो यहाँ पे सोना एक ऐसा चीज है, गोल्ड एक ऐसा वस्तु है जो कभी भी उसका वैल्यू कम नहीं होने वाला, टाइम टेस्टेड रहा है। आप देख सकते हैं यहाँ पे 2009 से 2022 के बीच में सबसे ज्यादा गोल्ड किन सेंट्रल बैंक्स ने खरीदा है। यहाँ पे आप रशिया देखेंगे, चाइना देखेंगे, तुर्की देखेंगे, इंडिया देखेंगे। दोस्तों देखने वाली बात क्या है, जो brics कंट्री में तीन सबसे बड़े कंट्री हैं, रशिया, इंडिया, चाइना, इन तीनों ने सोना में अपना गोल्ड पर अपना विश्वास बढ़ाया है और गोल्ड बाइंग स्प्री में लगे हुए हैं। दोस्तों इसके साथ अगर आप देखें तो डॉलर से भी ये सेंट्रल बैंक्स अब दूरी बनाना शुरू कर रहे हैं। भारत का भी जो डॉलर डिनोमिनेटेड एसेट्स है वो 40% हुआ करता था फॉरेन एक्सचेंज में, वो भी घटना शुरू हो चुका है, 38% पे आ चुका है। तो इस प्रकार से ये भी घट रहा है। ग्लोबल सेंट्रल बैंक्स ऐसा ही कर रहे हैं। आप अगर देखें तो जो सेंट्रल बैंक्स का जो रिजर्व करेंसीज में जो यूएस का जो रोल था, आप देख सकते हैं जो US based assets as foreign exchange reserve रखा करते थे, ये 75% के करीब हुआ करता था, ये घट के 59% है और आज का अगर आप बात करें तो ये और नीचे आ चुका है। यानी कि ग्लोबली सेंट्रल बैंक्स डॉलर पर भरोसा नहीं कर रहे, अपना जो शेयर है डॉलर बेस्ड एसेट्स का वो कम करते जा रहे हैं। फॉरेन गवर्नमेंट्स अगर आप देखें तो बड़ा परेशान है, जैसे ही यूएस ने रशियन एसेट्स पर सैंक्शन लगा दिया है, क्योंकि जो वेस्टर्न सिस्टम था उस पर भरोसा था, क्योंकि वो अपने आप को कहते थे जी हम तो रूल ऑफ लॉ के रखवाले हैं, कुछ भी हो जाए आपके एसेट्स हमारे यहाँ प्रोटेक्टेड हैं, राइट टू प्रॉपर्टी फंडामेंटल है, कुछ भी हो जाए इसको कोई नहीं छेड़ेगा। लेकिन आपने ठीक उसका उल्टा किया और जो यूएस और वेस्टर्न सिस्टम है फाइनेंस का, उस पे दुनिया का भरोसा अब हिल चुका है। यहाँ पे दोस्तों एक बात समझिए, जो फॉरेन गवर्नमेंट्स हैं वो अब देख रहे हैं कि अमेरिकन गवर्नमेंट डॉलर होल्डिंग्स को फ्रीज कर सकती है। यदि अमेरिका को नाराज कर दिए, वेस्ट को नाराज कर दिए, तो वहां पे आपका जो एसेट है वो बिल्कुल भी सेफ नहीं है। और यहाँ पे इस वजह से क्या हुआ, डॉलर पर अब रिलायंस कम होता जा रहा है। दोस्तों डॉलर कोई अमृत पी के नहीं आया है, उसका भी समय एक दिन जाएगा। आप देख सकते हैं दुनिया में जितने भी रिजर्व करेंसीज रहे हैं सब कोई समय के साथ डिक्लाइन किए हैं, खत्म हुआ है। आप देख सकते हैं पोर्तुगीज करेंसी रिजर्व करेंसी दुनिया की बनी रही 80 साल तक, 80 साल तक रही। वर्ल्ड का पहला सेंट्रल बैंक आप देखें उसी वक्त के आसपास एस्टैब्लिश हुआ, 1609 की बात है, बैंक ऑफ एम्स्टर्डम बना था। और उसके बाद पोर्तुगीज सक्सेशन क्राइसिस आया और इबेरियन यूनियन में अगर आप देखें तो उसमें टूट पड़ने लगा। तो पोर्तुगीज साम्राज्य जैसे ही कमजोर हुआ, पोर्तुगीज रिजर्व करेंसी स्टेटस खत्म हो गई। और यहां पे अगर आप देखें तो स्पेनिश करेंसी का कहीं ना कहीं उद्गम हुआ। स्पेनिश करेंसी वो जो थी वो ग्लोबल रिजर्व करेंसी बनी, 110 साल तक रही। आप देख सकते हैं 1530 टू 1640 तक बनी रही। और इसमें अगर आप देखें तो उसके बाद लेकिन उसका भी समय खत्म हुआ, क्योंकि जो स्पेनिश एम्पायर वाला इलाका था उसके ऊपर नीदरलैंड्स का, डच का ऑक्यूपेशन शुरू हुआ। स्पेन के अंदर कैटलिन रिवोल्ट हुआ, इबेरियन यूनियन टूट गया और 30 इयर्स वॉर हुए, और जिसने उसको ऑक्यूपाई किया उसकी करेंसी ग्लोबल करेंसी बन गई। आप देख लीजिए नीदरलैंड्स की जो डच करेंसी थी वो 80 साल तक रिजर्व करेंसी रही, 1640 टू 1720। लेकिन इनका भी जो साम्राज्य था धीरे धीरे कमजोर होने लगा। Dutch East India Company decline पे जाने लगी, एंग्लो डच वॉर्स हुए और इस बीच में फ्रांस ग्लोबल एम्पायर बन के उभरा। 95 इयर्स तक फ्रेंच करेंसी ग्लोबल करेंसी बन के रही। लेकिन उसके बाद क्या हुआ, फ्रेंच रिवॉल्यूशन, नेपोलियनिक वॉर्स हुए, फ्रांस का भी अगर आप देखें तो धीरे धीरे गिरने लगा। फ्रांस का भी वॉर हुआ ब्रिटेन के साथ और उसके बाद सबसे बड़ा एम्पायर ब्रिटिश एम्पायर बन के उभरा। और इसमें अगर आप देखें तो 105 साल तक British currency sterling, pound sterling वो बना रहा। आप देखें तो ग्लोबल रिजर्व करेंसी 1815 से 1920 तक। इस बीच में ब्रिटिश कॉलोनीज दुनिया भर में फैले, इंडिया जैसे जो देश थे उनके ऊपर उनका कॉलोनी कॉलोनाइजेशन हुआ और मजबूत से मजबूती से इसके रिसोर्सेज को इन्होंने उसका दोहन किया और इस वजह से उनकी जो एम्पायर थी वो प्रॉस्परस होती गई, एटलीस्ट यूके वाले हिस्से में। नतीजन ये हुआ उनकी इकोनॉमी मजबूत हुई, ग्लोबल ट्रेड मजबूत हुआ, ब्रिटिश पाउंड ग्लोबल करेंसी बन के उभरा। लेकिन फिर वही हुआ, British East India Company decline की स्टार्टिंग में, फिर ब्रिटिश जो सरकार थी, जो एम्पायर थी, वो वर्ल्ड वॉर वन के बाद कमजोर होना शुरू हुई। ग्रेट डिप्रेशन आया और कमजोर हुई। वर्ल्ड वॉर टू के बाद कहीं ना कहीं ब्रिटिश एम्पायर का जो वर्चस्व था वो खत्म हो गया। और उसके बाद पोस्ट सेकेंड वर्ल्ड वॉर जो यूएन हुआ, जो ब्रेटन वुड्स कॉन्फ्रेंस हुआ, उसमें US dollar as the reserve currency बन के उभरा। आप देखें तो ऑन एन एवरेज एक रिजर्व करेंसी 96-97 इयर्स तक रहता है। यूएस रिजर्व करेंसी ऑलरेडी 110 साल 100 साल का आंकड़ा पार कर चुका है, 110 साल होने वाला है जल्दी, तो इसका भी समय अब आ चुका है। ये भी अब टाइम के साथ कहीं ना कहीं रिजर्व स्टेटस इसका खत्म होगा। तो उसी तरफ दुनिया जा रही है और ये सारी चीजें जो आप देख रहे हैं एक के बाद एक के बाद, ये सब उसी ओर इशारा कर रहा है। दोस्तों ये जो आपको मैंने पूरा चार्ट दिखाया, ये रे डेलियो ने अपनी किताब में बड़े अच्छे से एनालाइज किया है। वो इन्वेस्टर भी हैं और बिलियनेयर हैं, इन्वेस्टर भी हैं और इकोनॉमिक्स में इकोनॉमिक हिस्टोरियन भी हैं। तो उन्होंने काफ़ी अच्छे से ही समझाया है, वहीं से आपके लिए मैं ये चार्ट लेकर के आया हूँ। अब दोस्तों देखने वाली बात क्या है, अब अगर आप देखें जो टेन सेंट्रल बैंक्स हैं जो गोल्ड रिजर्व्स बढ़ाए हैं, उसमें जैसा मैंने बताया brics कंट्रीज हैं, रशिया है, इंडिया है, चाइना है। वैसे ही आप देखें तो top ten central banks Russia, China, India काफी तेजी से अपना गोल्ड, ऑलरेडी उनका शेयर है, लेकिन अब ये बढ़ रहा है। कारण क्या है, जर्मनी के पास भी है, फ्रांस के पास भी है, ये सब उनका कॉलोनियल एरा का है। नया गोल्ड खरीदने की ताकत उनके पास भी नहीं है, लेकिन रशिया, चाइना, इंडिया ये वो देश हैं जो अब भी ये कुव्वत रखते हैं। और इस वजह से आप अगर देखें तो कहीं ना कहीं ये वो कंट्रीज हैं जो ग्लोबल डोमिनेशन भी फ्यूचर में करेंगे। तो उस वक्त की क्या ये तैयारी हो रही है? ऑलरेडी बात हो रही है कि यूएस डॉलर को हटा के brics करेंसी बनाना है, तो क्या ये उस ओर इशारा हो रहा है? क्या उसकी ये शुरुआत हो रही है? क्या ये सोचे समझे तरीके के द्वारा Russia, India, China gold accumulate कर रहे हैं? आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं। पर दोस्तों यहाँ पे एक देखने वाली बात है, इंडियन गोल्ड रिजर्व आपने देखा दोस्तों 2004 से 2009 तक कांस्टेंट था, करीबन 350 टन हमारे पास सोना था। आप देखें तो ये सारा सोना 2009 तक आप देखें तो डोमेस्टिकली एक्वायर्ड था, डोमेस्टिकली ओन्ड था। ये जो नीली रेखा आप देख रहे हैं ये बता रहे हैं कि ये सोना हम भारत में नागपुर के वॉल्ट में आरबीआई रखा करती थी। अब दोस्तों यहाँ पे ये ग्रीन वाला हिस्सा कितना कम था, 20% से भी कम था। फिर क्या होता है 2010 में? 2010 में हम सोना खरीदते हैं पहली बार विदेश से। एक झटके में 200 टन सोना खरीदा जाता है। कहां से खरीदा जाता है? विदेश में खरीदा जाता है। किसके इशारों पे होता है? आईएमएफ कहती है। आपको याद होगा 2008-9 फाइनेंशियल क्राइसिस हो रहा है, उसके बाद आईएमएफ कहती है कि हम अपना सोना बेच रहे हैं और रिक्वेस्ट किया जाता है कि सोना खरीद लीजिए, और उस वक्त आरबीआई सोना खरीद लेती है। क्या सेंट्रल बैंकर आईएमएफ को इतना तवज्जो देते थे या फिर उनके द्वारा कंट्रोल्ड थे? क्योंकि बस एक बार खरीदा फिर दोबारा नहीं खरीदा। 2010 से 2017 तक अगर आप देखें तो हमारा सोना कांस्टेंट रहा। 2018 में जाके हमने खरीदा। यहां पे देखने वाली बात क्या है दोस्तों, रघुराम राजन जी आरबीआई के गवर्नर कब थे? 2013 से 2016 के बीच में। क्या इन्होंने सोना खरीदा? नहीं खरीदा। क्या भारत का फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व बढ़ा? बिल्कुल बढ़ा। तो क्या खरीद रहे थे वो?
वो खरीद रहे थे डॉलर डिनोमिनेटेड एसेट्स। वैसे ही उसके बाद उन्हीं के चेले उर्जित पटेल बने आरबीआई गवर्नर, वो भी क्या सोना खरीदे? नहीं। 2018 में जब इनका टेन्योर खत्म हुआ है उस टाइम जाके थोड़ा सा सोना खरीदा गया है और उसके बाद जाके हमने सोना खरीदना शुरू किया है। ये क्या बता रहा है? मैं कुछ इशारा करना चाह रहा हूं, समझदार इसको जरूर समझ सकेंगे मैं क्या कहना चाह रहा हूं। बाकी अगर आप गोल्ड होल्डिंग्स पे वीडियो देखना चाहते हैं तो मैंने बड़े ही डिटेल में ये वीडियो बनाया है कि भारत का सोना भारत में नहीं है, यूके में है, और किस प्रकार से, जिस प्रकार से रशिया को ये आज आर्म ट्विस्ट कर रहे हैं, कल को हमें भी कर देंगे। तो अगर हम सोना इसलिए खरीद रहे हैं कि हमें कोई आर्म ट्विस्ट ना कर पाए तो वो एक बड़ी भूल है, क्योंकि हमारा सोना तो ऑलरेडी उन्हीं के वॉल्ट्स में रखा हुआ है। वो बात अलग है, हम गिफ्ट सिटी में एक काम कर रहे हैं, एक बड़ा वॉल्ट बन रहा है, गोल्ड ट्रेडिंग हब भी बन रहा है, जिसके बाद जब वो सोना भारत आ जाएगा तब बड़ा चेंज आएगा, रियल सेंस में एक गोल्ड को लेके हमारी सोवरेनिटी होगी। बाकी आप उस वीडियो को देखना चाहें तो यहाँ पर लिंक आ रहा होगा, आप इसको अवश्य देखिएगा, काफी कुछ जानने सीखने मिलेगा। जैसे ही ये वीडियो टुवर्ड्स the end आएगा आपको वो लिंक मिल जाएगा वीडियो का, तो जरूर देखिएगा। बाकी इस वीडियो को लाइक करें और साथ ही साथ हमें Instagram पे फॉलो करें, Twitter पे जाएं, किंजल अंडरस्कोर जी एस मेरा प्रोफाइल है, वहां पर मुझे जरूर फॉलो करें। जैसे ही 500 फॉलोअर्स मैंने जस्ट अभी स्टार्ट किया है, तो जैसे ही वो स्टार्ट हो जाएगा, बढ़ जाएगा, उसके बाद हम वहां पर भी लॉन्ग फॉर्म वीडियोज डालना शुरू कर देंगे, सो that हम भी डाइवर्सिफाई कर सकें, यूट्यूब पर पूर्ण रूप से निर्भर ना करें। आप भी समझ रहे हैं कारण क्या है। दोस्तों मेक श्योर आप वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, Bharat Samvad सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं और एक वीडियो जैसा मैंने बताया गोल्ड वाला आपको आ रहा है, इसको अवश्य देखिएगा।